हेलो दोस्तों मेरा नाम है जिवेश और आज हम पढ़ने वाले हैं नावदाम दोस्त हुंदी चप्टर थी तो लेट्स केट स्टाड़ेड केशव के घर पर करनिष उपर एक चुडिया के अंडे दिये थे केशव के उसकी बहन श्याम 2 दोनों बड़े ध्यान करें चिडिया को आँचे लाते देखा रहे। अधि दोनों आखिं मलते कॉर्णीस के सामने पौहू से ज्याते जाते चीडिया दोनों चीड़ा दोनों को है करंछपे लिट regulate को दोनों बहें उठीव राखो पिन लाइक रहे नापको अभी जाता हूं अभी एक टाइप से आखो को मलना होता है अब आखो को रब करना इस वेट आखो कर अब करना है तो यह एस लाइक में को कर गदी हाता थोड़ा ऐसा ऐसा करना दो यह ओगया हांखो को मलना ओके तो आखो को पड़ते हैं और फिर बाद में उन्हें दोनों वहां बैठे पाए गए दोनों बैठे मिले हीडा और चिडिया हूं उनको देखने ने दोनों बच्चों को नहीं मालूम का इस आखो चिड़ा चिड़ी दोनों को वहां बैठा पाते उन दोनों को देखने में दोनों को मालूम क्या मजाल मिलता दूद और जलेबी की सुधा भी रहती थी तैर उन दोनों को देखने में उन्हें इतना अच्छ मजाल लग रहा कि दूद और जलेबी बूल जाते दोनों के दिल में उतरह तरह के सवाल उठते ही अंडे इतने बड़े होंगे किस रंग के होंगे कितने होंगे क्या खाते होंगे उनमें बच्चे किस तरह के निकले निकल आएंगे बच्चों के पर कैसे निकले गोसला कैसा है लेकिन इन बातों का जव्यात देने मीवाला हो नहीं था। उनके दिवाग में अलगले क्योशिंस आरते ये कैसा होगा कैसे रहेंगे को कैसा खाना खाते हैं अन्डे कितने बड़े हैं के लारते हैं लेकिन इन बातों कोई नीजित पादा था आ आमा को घर में काम काम अंधो धन्दो थे पूर्शती थी नकिसी को काम पूर्शती नहीं थी सारे अपने इस आगे शाम कहती किया भाई बच्चे निकल का फूर से उड़ जाएंगे केश्व विजवानों जैसे गर्व से जाता हूं नहीं पगलियां पहले पर निकलेंगे फिर बैगर परोके बगार परोके कैसे उड़ेंगे बिचारें पहले पर निकलेंगे बच्चों को क्या खिलाई की बिचारी बच्चों को क्या खिलाई जोड़िया इन पेचीदा सवालों का कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने दे सकता था इन इस तरह तीन तीन चार दिन गुजर गए दोनों बच्चे की जिक्या से दिन दिन बढ़ती थी उनकी अंडों को देखने के मैं और दिर अधीर को उटते थे अधीर होता है अलब जल्दी उठाते तो उसला यह कि उन्होंने पैंड़ा लगा की जरूर बच्चे लिकलाएं होंगे बच्चों के DC चारों बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने आ खड़ा हुआ क्यां क्या खाएंगे उनका सवाल क्या currently प्राइगे वो अर्फिकिए बिचारी सवाल नहों दär तरहएं कहां कहां पाई J कि सारे बच्चों का पेट भरे गरीब बूखे कि मारे चूंचूं करके मर जाएंगे इस मुसिबत का अंदाजा करके दोनों गबरा उठे दोनों गबरा गे थोड़े यह सोचके दोने ने फैसला किया कि कॉर्णिश पर थोड़ा सा दोन रख निप खूर नहीं तब वेट शाम खुश होकर बोली शामा खुश होकर बोली तब तब तचीडिया के चारे के लिए कही उड़कर नहीं जाना पड़ेगा नहीं तब क्यों जाएगी शामा क्यों भाई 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 बच्चों को दूप नहीं लगती होगी क्यशा कज्यां इन सब तकलीफ की तरफ नहीं गया था बोला जरूर तकलीफ होगी बेचारा प्यासा और मारे तडबते होंगे और चाया भी तो कोई नहीं चाया भी तनी है आखिर कहीं ही फैसला हुआ कि घोसले के उपर कपड़े की चत बनाई चत बनादी देनी चाहिए पानी की प्याली थोड़ा सा प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव की स्क्विकार्थी हो गया कि दोने बचे ने बड़े चाव से क्याव करने लागए मांकी आंक बचा कर मटके से चावल निकाल लाई केशन ने पथर की प्याली और तेल चुपके से जमीन पर गिरा दिया और खूप साफ करके ने पानी भराओ अहीं मों च्ना चांद नी के लिए कप्ड़ा कहां से आया कहां से आए अब लेकिन छाय के लिए कप्ड़ा कहां से आएगा फिर उपर बगार चड़ी के कप्ड़ा धेरेगा चप्षाइब देर देगा उड़े बदून में रहा उल्चन में आख्षिकार उसने यह मुश्चिल भी हल कर दी श्यामा से बोला जाकर कुड़ा फेकने वाले से टोकर उठा लाओ अमा जी को मत दिखाना अमा को मत दिखाना श्यामा वह तो बीट से फटी हुई है उसमें तो दूप न जाएगी उसमें से दूप न जाएगी केश्या ने जुझाल कर कहा तू टोकर तो ला तो ला ना उसका शुराख बंद करने के लिए हिकमत कर निकालूंगा निकाल लूंगा यह होगी हमारा पार्ट में अब हम करेंगे इसका नेक्स पार्ट में तो अब करते हैं बाई बाई आगर आपको वीडियो अच्छे लग अच्छे लिए सब्साइब करना मत बूला थंग।